Welcome to my channel some useful tips. आज इस वीडियो में मैं आपके लिए वॉकफिट के memory foam mattress का unboxing का एक वीडियो लेकर के आई हूँ। साथ ही में मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी कि जो ये memory foam mattress है, ये आपके लिए क्यों ज़रूरी है। अगर आप कोई नया मैट्रेस ख़रीदना चाह रहे हैं तो आपके लिए कौन सा मैट्रेस सही रहेगा, ये मैं आपको इसी वीडियो में आगे बताऊँगी। करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सम यूज़फुल टिप्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अपने चैनल सम यूज़फुल टिप्स में उन टॉपिक्स के बारे में वीडियो लेकर के आती हूँ जो आपके डेली लाइफ से रिलेटेड है। वॉकफिट का memory foam mattress है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये इस तरह के बैग में पैक होकर के आया है। इसे मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया हुआ है। अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये मेरे को सिक्सटी थ्री हंड्रेड का मिला है। और जो इसकी विड्थ है, जो इसके लेंथ है, वो है आपका seventy two into thirty six into six inch. यहाँ पे मैं मैट्रेस को बैग से निकाल रही हूँ, जैसा कि आप वीडियो पे देख सकते हैं। मैंने ये ऑलमोस्ट बैग से निकाल ही लिया है। ये जो मैंने मैट्रेस ऑर्डर किया है, ये एक सिंगल बेड का मैट्रेस है और ये ऑलमोस्ट निकल चुका है कवर से। अब आप देख सकते हैं, इसके साथ एक मेरे को ये वारंटी कार्ड मिला है, जो कुछ इस तरह का दिखता है। यहाँ पे इसमें वारंटी भी मेंशन है और साथ ही में मेरे को इसके साथ एक यूज़र मैनुअल मिली है, जिसमें मेरे को स्टेप्स बता रखे हैं कि किस तरीके से इसे अनबॉक्स करना है। मैट्र ये मैंने मैट्रेस को बैग से निकाल करके इसे बेड में फैला लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें साइड में टेप लगे हुए हैं। तो मैं धीरे धीरे इन टेप्स को, जो साइड के टेप हैं, इन्हें निकाल रही हूँ। ये देखिए, मैंने एक टेप निकाल दिया है, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस टेप के अलावा और टेप भी हैं जो मैं धीरे धीरे निकाल रही हूँ। यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान देना है कि जब भी आप मैट्रेस की unboxing करें तो आपको इसे एक फ्लैट सरफेस पे ही रखना है unboxing करते समय। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैट्रेस है ये एक प्लास्टिक शीट से पैक है। तो मैं धीरे धीरे ये जो प्लास्टिक शीट है उसे निकाल निकालूंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ये साइड से जब टेप हटाया तो उसके बाद मैंने धीरे धीरे करा तो यहाँ पर से साइड से ये प्लास्टिक शीट आराम से निकल गई। अब मैं इसे थोड़ा सा और निकाल रही हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑलरेडी यहाँ पर भी फंसी हुई है। तो मैं इसको एक टेप और यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में लगा हुआ है, तो मैं इस टेप को भी निकाल रही हूँ।
और ये मैंने टेप निकाला तो ये जो मैट जो यहाँ पर प्लास्टिक शीट है, यहाँ पर फिर ये चिपकी हुई है। तो मैं बहुत हल्के से इसे हल्के, बहुत हल्के से, हल्के हाथ से इसे फाड़ूँगी। और यहाँ पर मेरे को आपको ध्यान देना है कि आपको किसी नाइफ़ का यूज़ नहीं करना है। अगर आप नाइफ़ का यूज़ करते हैं तो जो आपका गद्दा है वो ख़राब होने का चांस हो जाता है। हो सकता है कि आप नाइफ़ का यूज़ करें और गलती से आपका जो नाइफ़ है वो आपके गद्दे में लग जाए और आपका गद्दा ख़राब हो जाए, कट लग जाए उसमें। तो यहाँ पर अगर ये आप हाथ से निकालेंगे तो हाथ से भी आराम से निकल जाएगा, आप हाथ से इसे निकाल सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे आप बिल्कुल हाथ से ही निकाल रही हूँ, हाथ से फाड़ रही हूँ तो ये आराम से फट जा रहा है। ये देखिए मैंने फाड़ा तो ये फिर जो शीट है वो खुलने लग गई है। यहाँ पर फिर ये चिपकी हुई है तो फिर मैं इसे फिर और फाड़ लेती हूँ। अगर आपको बैक एक की प्रॉब्लम रहती है या फिर आपकी बॉडी में कहीं पर पेन रहता है तो ये जो memory foam mattress है ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये आपको काफ़ी रिलीफ देगा। यहाँ पर इसमें सोने में आपको पेन में काफ़ी रिलीफ मिलेगा, क्योंकि जब आप memory foam mattress में सोते हैं तो यहाँ पर आप जो गद्दे के ऊपर नहीं सोते हैं बल्कि मैट्रेस के अंदर सोते हैं। तो यहाँ पर जो आपकी बॉडी में आपका जो बॉडी का वेट है वो आपकी बॉडी में बहुत कम वेट पड़ता है और इससे आपको काफ़ी पेन में रिलीफ मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसकी unboxing कर रही हूँ और ये ऑलमोस्ट जो ये पॉली है, जो प्लास्टिक शीट है, वो निकल सी निकल गई है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो लेयर और बची है, तो मैं इनको भी धीरे-धीरे अपने हाथ से निकाल ले रही हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं कोई ब्लेड या फिर कोई चाकू का यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप भी यहाँ पर किसी कोई ऐसे ब्लेड या चाकू का यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि इससे आपका जो मैट्रेस है वो डैमेज होने के चांस बढ़ जाते हैं। अब हो सकता है कि आपका जो मैट्रेस है इसमें कट लग जाए। अब जैसे जैसे पॉली खुल रही है वैसे वैसे मैं मैट्रेस को रोल कर रही हूँ, जिससे जो पॉली है इसमें से आसानी से बाहर निकल जाएगी। ये देखिए मैं कुछ इस तरीके से रोल कर रही हूँ और जहाँ जहाँ पर ये बीच में कहीं कहीं पर ये चिपकी हुई है तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ। अब ये जो मेरा पॉली है ऑलमोस्ट निकल गई है। ये मैंने पॉली साइड रख ली है, ये निकल चुकी है। अब जो मेरा ये जो मैट्रेस है वो कुछ इस तरीके से है और मैं इसे बेड के ऊपर फैला लूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैट्रेस है मैं इसे अपने बेड के ऊपर फैला रही हूँ। यहाँ पर आपको ये चीज़ का ध्यान देना है, जब भी आप अनबॉक्स करें मैट्रेस को, ये आप प्लेन सरफेस पे ही कीजिएगा। जैसे मैंने बेड बेड के ऊपर इसे फैलाया, अब मैं एक या दो मिनट का वेट करूँगी और इसे ऑटोमेटिकली ही अपनी पोजीशन लेने के लिए एक दो मिनट में ये ऑटोमेटिकली अपनी पोजीशन में आ जाएगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैट्रेस है ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन में आ गया है। ये जो मैट्रेस है इसमें मुझे कवर भी मिला है। ये देखिए, ये एक कवर है, इसमें साइड में जिप लगी हुई है। अगर आप चाहें तो इसे वॉश करने के लिए आप इस कवर को निकाल सकते हैं। इसके लिए मुझे कुछ एडिशनल पेमेंट नहीं करना पड़ा। ये जो जब मैंने इसे बाई किया था तो ये कवर इसके साथ ही आया था। मैट्रेस को बाई करने से पहले मैंने रिव्यूज़ में पढ़ा था कि अगर मैट्रेस के एक साइड पे हम कोई मोशन देते हैं तो उसका असर मैट्रेस के दूसरे साइड में नहीं होता है। तो ये मैंने टेस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक ग्लास लिया है। अब मैं जो बेड पे प्रेशर डाल रही हूँ हाथ से, तो मैं देखती हूँ कि जो मैं प्रेशर डाल रही हूँ इसकी वजह से ये जो ग्लास है ये मेरा गिरता है या फिर नहीं गिरता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैं, मैं मैट्रेस को कितनी ज़ोर से हिला रही हूँ, फिर भी जो हमारा ग्लास है वो स्टेबल बना हुआ है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अपडेट्स के लिए मेरे चैनल सम यूज़फुल टिप्स को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.